Online classes Semstar Global School में कक्षा ग्यारहवीं के सभी छात्र छात्राओं का स्वागत है। मैं करुणा निधान तिवारी आज आप सभी लोगों को हिंदी आधार पढ़ाने के लिए उपस्थित हूँ। पढ़ाने के पहले मैं आपको इसके पाठ्यक्रम के बारे में एक सामान्य जानकारी दे देना चाहता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि बहुत सारी बातों को तो इस वीडियो के माध्यम से पढ़ाना अभी असंभव सा है, लेकिन कुछ बातों को हम शुरू करते हैं। जैसे आपका अपठित अंश है तो इसे बहुत ज़्यादा पढ़ाने की आवश्यकता भी नहीं है। दूसरा जो आपका है कार्यालयी हिंदी और रचनात्मक लेखन, अभिव्यक्ति और माध्यम पुस्तक के आधार पर है ये। आप लोगों को जहाँ भी उपलब्ध हो ये पुस्तक ले सकते हैं, अभिव्यक्ति और माध्यम। इसके अंतर्गत आपको क्या-क्या इस बार सिलेबस में दिया जाएगा, क्या पढ़ने के लिए है। जैसे पहला ही है कि दी गई स्थिति या घटना के आधार पर दृश्य लेखन करना है। औपचारिक पत्र है, स्ववृत्त औपचारिक पत्र में आपका स्ववृत्त लेखन, रोजगार संबंधी आवेदन पत्र, ये विकल्प सहित है। तीनों में से कोई एक आपको करना होगा, लेकिन विकल्प सहित आएगा। व्यावहारिक लेखन में प्रतिवेदन, प्रेस विज्ञप्ति, परिपत्र, कार्यसूची, कार्यवृत्ति इत्यादि, ये भी विकल्प सहित है। दो आएगा जिनमें से एक ही करना होगा। जनसंचार माध्यम और पत्रकारिता के विविध आया, आयामों पर चार लघुत्तरात्मक प्रश्न होंगे, ये भी विकल्प सहित होगा। पांच प्रश्नों में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर देने होंगे आपको। और अंतिम में है शब्दकोश परिचय से संबंधित एक प्रश्न। शब्दकोश एक पार्ट है आपके इसमें, इससे संबंधित केवल एक प्रश्न पूछा जाएगा, वो तीन अंकों का होगा, वो भी विकल्प सहित होगा। प्रश्न बहुत ही साधारण सा होगा, जिस तरह का प्रश्न पूछा जाएगा मैं कुछ उसी तरह से आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं शब्दकोश से ही। शब्दकोश, शब्दकोश के बारे में आप लोगों ने बहुत कुछ सुना होगा, देखा होगा, आपने कई किताबों को पढ़ा होगा शब्दकोश के अर्थ में। जैसे कोई हिंदी उर्दू शब्दकोश होता है, कोई उर्दू हिंदी शब्दकोश होता है, अंग्रेजी हिंदी, हिंदी अंग्रेजी। इसी तरह से हम आज हिंदी में शब्दकोश पढ़ेंगे और शब्दकोश एक परिचय इसका इस तरह से देंगे कि आप शब्दकोश में, हिंदी शब्दकोश की मैं बात कर रहा हूँ कि हिंदी शब्दकोश में आपको जिस शब्द के अर्थ की आवश्यकता है उसे आप किस तरह से खोज पाएंगे।
तो आइए इसके बारे में हम जानते हैं। शब्दकोश दो शब्दों, शब्द और कोश के मेल से बना है, जिसका अर्थ है शब्दों का खजाना। हम जो कुछ पढ़ते हैं वह अच्छी तरह से हमारी समझ में आए, उसके लिए आवश्यक है कि हम शब्द के अर्थ से परिचित हों। निश्चित रूप से हम जो किताब में या कोई भी गद्य हो, पद्य हो, कुछ भी पढ़ते हैं, पढ़ते पढ़ते अंत में हम अटक जाते हैं कि उसका अर्थ ही हमें नहीं समझ में आता है। तो जब तक उसका अर्थ हमें समझ में नहीं आएगा, हम उस पाठ को या उस कहानी को, उस कविता को समझ ही नहीं सकते। और अंत में करते क्या हैं कि विद्यालय में तो इस समस्या का समाधान शिक्षक कर देते हैं, उनके द्वारा समाधान हो जाता है, हम तत्काल उनके सामने पूछ लेते हैं। ले परंतु जब हम अकेले होते हैं और उस समय पढ़ रहे होते हैं, कोई नहीं होता साथ में, तो हमें शब्दकोश का ख्याल आता है और तुरंत हम शब्दकोश को उठाते हैं और अपनी समस्या का तत्काल निवारण कर लेते हैं। तो हम किस तरीके से शब्दकोश में अपने शब्दों के अर्थ को प्राप्त कर सकते हैं, वो शब्द कहाँ होगा उसे खोजना भी एक कठिन कार्य है। बस यही आपके इस पाठ में बताया गया है। शब्दकोश में शब्द का स्थान। कोई भी शब्द ऐसे ही शब्दकोश में नहीं पहुंच जाता है, उसका एक प्रभाव होना चाहिए। जैसे किसी शब्द को शब्दकोश में तब स्थान मिलता है जब उस शब्द तथा उसके अर्थ को समाज द्वारा मान्यता मिल जाती है। जब उसका कुछ ना कुछ अर्थ हो, या तो वो देशज हो, विदेशज हो, हिंदी का हो, उर्दू का हो, अंग्रेजी का हो, चाहे वो यौगिक हो, रूढ़ हो, कैसा भी शब्द हो, लेकिन उसका एक अर्थ होना चाहिए, समाज में उसको एक स्थान मिला होना चाहिए, जिसका कि हमेशा साहित्य में भी प्रयोग होता हो। ना साहित्य में होता हो, देशज भाषा है, देशज है तो भी उसका साहित्य में प्रयोग होता है। तो कम से कम वो समाज में हमेशा उसका प्रयोग होता रहे, साहित्य में उसका प्रयोग होता रहे, तभी जाकर उसे शब्दकोश में स्थान मिलता है। तो इस तरह से हम ये देखेंगे कि किस तरह से उस शब्द को हम प्राप्त करेंगे। जिसे शब्दकोश की व्यवस्था नहीं पता है, उसे शब्दकोश में अपने शब्दों के अर्थ को ढूंढना बड़ा कठिन होता है, इतना आसान नहीं होता। तो शब्दकोश में हम देख रहे हैं, ऊपर लिखा हुआ है कि शब्दों की व्यवस्था कैसे रखी जाती है। शब्दों की व्यवस्था के लिए शब्दों को शब्दकोश को खंडों में विभाजित किया जाता है। इन खंडों में शब्दों को एक निश्चित व्यवस्था के अनुसार रखा जाता है। इन खंडों का नामकरण वर्णमाला के अक्षरों पर किया जाता है, जैसे अ खंड, च खंड, प खंड आदि। यानी इस तरह हम आपको ये बताना चाहते हैं कि जो ये शब्दकोश में खंड होते हैं, इन खंड का नाम जो रखा जा रहा है वो वर्णमाला के आधार पर रखा जा रहा है, वर्णमाला के अक्षरों के नाम पर रखा जा रहा है। आपके वर्णमाला में जो भी वर्ण हैं आप पढ़े ही हैं, जानते ही हैं, बावन वर्णों में से।
तो अ से लेकर के ज्ञ तक जो भी वर्ण है, अ से लेकर ज्ञ तक में, तो जो ये वर्ण है इन्हीं वर्णों को इनके ही खंड के नाम पर रखा जाता है। अ खंड, ग खंड, प खंड, न खंड, च खंड, य खंड, इस तरह से रखा जाता है। इनका क्रम जो होता है वर्णमाला के अनुसार ही है, पर इसमें दो अंतर है। और जो आपको प्रश्न पूछे जाएंगे इसी के आधार पर पूछे जाएंगे, आप इसको भली भांति समझ लीजिए। इनका जो क्रम वर्णमाला के अनुसार ही है, पर इसमें दो अंतर है। वो दो अंतर क्या है? पहला अंतर तो यह है कि हिंदी वर्णमाला अ से शुरू होती है। आप जानते हैं कि हिंदी वर्णमाला अ से ही शुरू होती है, लेकिन इस श्लोक का पहला खंड अंग खंड है। बस समझना हमें ये है कि अगर सबसे पहले हम शब्दकोश में किसी भी शब्द का अर्थ देखना शुरू करेंगे तो अगर मान लीजिए हमें पंक्ति ढूंढना है तो हमें प पहले नहीं मिलेगा, या हमें अगर ढूंढना है कि जैसे अ से कोई शब्द हो, अ से किसी शब्द का अर्थ हमें खोजना हो तो आप सबसे पहले अ को नहीं पाएंगे, बल्कि सबसे पहले आप अंग खंड को पाएंगे। इस तरह से आपको बताना जरूरी है कि पहला इसका तो अंतर ये जो है कि वर्णमाला अ से शुरू होती है, मगर इस श्लोक का पहला खंड अंग खंड है। इसके बाद सभी खंड वर्णमाला के क्रम से ही आते हैं। एक बार सबसे पहले अंग आ जाएगा, उसके बाद फिर वही बस आ, अ आ जाएगा, फिर आ, फिर उसके बाद अंग के बाद अ आएगा, अ, फिर आ, फिर छोटी ई, बड़ी ई, इस तरीके से। और दूसरी शर्त इसकी ये है, दूसरा अंतर ये है कि हिंदी वर्णमाला में संयुक्ताक्षर जो होते हैं क्ष, त्र, ज्ञ, श्र, ये चार होते हैं, वर्णमाला के अंत में आते हैं। एक कठिनाई आपको और यहाँ पर आ, मिल सकती है कि क्ष, त्र, ज्ञ, श्र ये वर्णमाला के अंत में आते हैं, लेकिन इनके स्थान के लिए इनकी रचना को आगे समझना है कि आप देख सकते हैं कि छ, त्र, ज्ञ, श्र ऐसा नहीं है कि हम क, ख, ग, घ, अंग उसके बाद स्पर्श व्यंजन के बाद फिर छ, त्र, ज्ञ, श्र अंत में पाते हैं, संयुक्ताक्षर ही हैं, लेकिन ये अपने स्थान पर नहीं मिलेंगे, ये और पहले मिल सकते हैं। इसके लिए हम आपको इसकी रचना को समझाते हैं, फिर आप समझ सकते हैं कि छ, त्र, ज्ञ, श्र से शुरू होने वाले शब्दों के अर्थ को जानने के लिए हमें कहाँ पर खोजना होगा। संयुक्ताक्षर के पहले हम व्यंजन खंड को पढ़ लेते हैं कि अभी तो आपने पढ़ा कि स्वर खंडों को, स्वर खंडों को तो हम किस तरह से जानेंगे आप समझिए। सबसे पहले अंक को मैं रख दे रहा हूँ, अंक वैसे अयोगवाह भी है, लेकिन अंक को पहले रखा जा रहा है, फिर उसके बाद अ से लेकर औ तक जो भी स्वर होते हैं औ तक आएंगे, फिर व्यंजन खंड। इसके उपरांत व्यंजन खंड की शुरुआत होती है। व्यंजन खंड की शुरुआत हम कैसे करते हैं, इसका पहला खंड क्या होगा, क होगा। स्वर के बाद पहला खंड क ही है व्यंजन में, जिसके विभिन्न उपखंड होते हैं। मान लीजिए कि क से कोई शब्द शुरू है, लेकिन किसी में छोटी की मात्रा है, किसी में बड़ा ऊ की मात्रा है, कोई री के मात्रा से शुरू है, कोई ए, कोई ए, तो ये उसके उपखंड होते हैं। क से शुरू होने वाले जो खंड हैं, क से शुरू होने वाले जो शब्द हैं वो क खंड में ही मिलेंगे, लेकिन क खंड में जाने से पहले हम ये देखेंगे कि उसके जो उपखंड हैं वो भी उसी के साथ रहेंगे। क, का, की, क खंड शुरू होते ही तो क, का, की की, कु कु, क्री, के, कै, को, कौ, इसके बाद ही आप ख खंड को प्राप्त कर सकते हैं। ठीक इसके बाद स्वर रहित व्यंजन को भी आपको ध्यान में रखना होगा। स्वर रहित व्यंजन से प्रारंभ होने वाले शब्द जैसे क्यारी, क्विंटल, त्योरी, त्याग, ये क्या है कि स्वर रहित व्यंजन है, इसमें कोई स्वर नहीं लगा होता, ये हलंत वाले हैं। क्यारी, क्विंटल, त्योरी, त्याग आदि अपने स्वर सहित व्यंजन खंड के सभी उपखंडों के बाद आएंगे। ये शब्द जो होते हैं ये आ, क्यारी, क्विंटल, त्योरी, त्याग आदि अपने स्वर सहित व्यंजन खंड के सभी उपखंडों के बाद आएंगे। किस तरीके से? जैसे क्यारी कौस्तुभ के बाद आपको मिलेगा, यानी अगर मान लीजिए कि आपको क्यारी का देखना है या जो भी हो, तो वह अब पहले अपने खंड में जाएगा, अपने खंड के बाद सभी उपखंडों को पार करेगा, उपखंडों को पार करने के बाद फिर वो स्वर रहित व्यंजन से शुरू होने वाला शब्द आएगा।